नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYush RAI, आप देख रहे हैं THE QUESTIONHOUR Bharat. तेरह अक्टूबर को बांग्लादेश में कुछ ऐसी घटना हुई है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं कि आपको बहुत आउट ऑफ द ब्लू कुछ नज़र आ रहा है कि हिंदू माइनॉरिटी कंट्रीज़ में जहाँ भी हिंदू माइनॉरिटी है, और इनफैक्ट बांग्लादेश तो ऐसी जगह है कि पहले वो भारत का हिस्सा था, तो वहाँ तो हिंदुओं का होना तो ऑब्वियस है ही, लेकिन माइनॉरिटी में होना उतना ऑब्वियस नहीं है। लेकिन किन्हीं कारणों से देश का विभाजन होना, बांग्लादेश का बन जाना, वहाँ पे इस्लामिक शासन हो जाना, मुसलमानों का नब्बे परसेंट हो जाना और हिंदुओं का मात्र आठ से दस परसेंट के आसपास रह जाना, ये सब हुआ है पिछले कुछ सालों में जब से बांग्लादेश बना है। और आपको बांग्लादेश हो या पाकिस्तान हो या कुछ ऊपर की अरब वर्ल्ड में जितने इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, स्पेसिफिकली इन दोनों में तो ज़्यादातर सुनाई देता है कि कोई मंदिर टूट गया, कोई मूर्ति तोड़ दी, कहीं दंगा हो गया, कई हिंदुओं को मार दिया, कन्वर्ट कर दिया, ये आम घटनाओं का हिस्सा था। अभी तेरह अक्टूबर की ये न्यूज़ है। बांग्लादेश में दुर्गा पूजा के समय किसी ने अफवाह फैलाई या क्या घटना है, रियल घटना अभी तक सत्य सामने नहीं आया है, कि ये अफवाह फैलाई गई कि दुर्गा पूजा पंडाल में कुरान की डिसरिस्पेक्ट हो रही है, कुरान शायद रखी गई है और डिसरिस्पेक्ट हो रही है या कुरान के बारे में कुछ कहा जा रहा है, ऐसा कुछ था। और उस चीज़ से आहत होके वहाँ के नब्बे परसेंट मुसलमान बिल्कुल आक्रोश में आ गए, उनको जिहाद नज़र आ गया, उसके लिए प्रेरित हो गए और उन्होंने मूर्तियाँ तोड़ना शुरू कर दिया। वहाँ पे अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया, एक तरीके का वायलेंस क्रिएट हो गया। और ये सब हुआ आरती के दौरान। मतलब समझ सकते हैं अगर मुसलमानों के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए, जब उनकी अजान हो रही हो, आपको लग रहा है कहीं से रिलेटेड है, इसराइल में पैलेस्टीनियंस का कुछ हो रहा था, नमाज के दौरान पुलिस घुस गई, मॉब घुस गई, सब चीज़ें होने लग गई, है ना। तो बहुत पूरा पूरा ग्लोबल इस्लामिक वर्ल्ड या फिर जितनी भी दुनिया है, जितने भी लिबरल्स हैं, सेकुलर्स हैं, लेफ्टिस्ट हैं, माओइस्ट हैं, कम्युनिस्ट हैं, जिहादी हैं, सबों सबके दिलों में एक नो करुणा भर गई कि भैया ये क्या इतना बड़ा अत्याचार कैसे हो गया, नमाज के समय ये सब हो रहा है, मस्जिद में हो रहा है, इतनी बड़ी, मुसलमान खतरे में है, सब सब रो रहे थे, पूरी दुनिया रो रही थी। सिमिलर है यहाँ भी आरती के समय, नवरात्रि के समय पंडाल में तोड़फोड़ हो रही है और पूरी दुनिया शांत है, हिंदू वर्ल्ड भी शांत है, कोई चर्चा ही नहीं हो रही है, भारत में भी चर्चा ही नहीं हो रही है। मुझे आप वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए कि आपने और कितने चैनलों के माध्यम से, चाहे यूट्यूब पे या फिर आप टीवी में देख रहे हो, कितने चैनलों के माध्यम से आपने सुना है इस घटना के बारे में, आप अवेयर हैं। और अगर नहीं तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए और उनसे ये आग्रह करिए बांग्लादेश में रह रहे हिंदुओं के प्रति थोड़ी सी संवेदना दिखाएं, क्योंकि वो सिर्फ बांग्लादेश की बात नहीं है। बंगाल में आपको सिमिलर घटनाएं देखने को मिली हैं। हिंदुओं के प्रति अत्याचार, मॉब लिंचिंग, रेप, हिंदू होने की वजह से महिलाओं का रेप, कन्वर्जन, कत्लेआम, अभी जो पोस्ट पोल वायलेंस हुआ वो सब, ये सब बंगाल में होता है। तो बट ऑब्वियस है कि बांग्लादेश के जो रेफ्यूजीज आते हैं वो यहाँ पे ही सब करते हैं। और शायद अब लोगों को समझ में आ जाना चाहिए कि सी ए ए एन आर सी क्यों इम्पोर्टेंट है। अब समझ में आया क्यों इम्पोर्टेंट है, वहाँ क्या हालत, क्या दुर्दशा है हिंदुओं की और किसके द्वारा है। तो ट्विटर पे बांग्लादेशी हिंदू यूनिटी काउंसिल का एक पेज है, तो उन्होंने ट्वीट करके बताया है कि जो कम्युनल अटैक हुआ है उन्होंने एक को पकड़ा है और उसको पुलिस के हवाले किया है। ये वीडियो है पूरी। मुझे कोई एक एग्जाम्पल बता दे कि क्या नॉर्मल केस में अगर कोई हिंदू पकड़ा जाता किसी मुस्लिम के इवेंट को ख़राब करते हुए, सिर्फ एक पकड़ा गया है, तो क्या उस एक को मॉब लिंच कर देने की न्यूज़ नहीं आ जाती? इसी को बस उल्टा करके सोचिए कि अगर एक हिंदू मुसलमानों की मॉब में पकड़ा जाता, उनके किसी इवेंट में पकड़ा जाता, माइनॉरिटी मेजॉरिटी छोड़िए, अगर वो सिर्फ पकड़ा जाता, एक ही पकड़ा गया, इन्होंने पुलिस के हवाले, और वो तब पकड़ा जाता जब कोई ऐसा कम्युनल राइट चल रहा हो। यहाँ पे बांग्लादेश में मेजॉरिटी ने 90% लोग हैं वहाँ पे मुसलमान, उन्होंने अपनी ताकत का फ़ायदा उठाते हुए, मेजॉरिटी होते हुए, नवरात्रि में चल रहे पूजा पंडाल के आरती के समय ये घटना को अंजाम दिया है। और तब भी वहाँ के लोग इतने सहिष्णु हैं कि जाके पुलिस को दे रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि उसकी मॉब लिंचिंग कर देनी चाहिए थी, बस मैं आपको उसी सिक्के का दूसरा पहलू इमेजिन करने को कह रहा हूँ। और अभी भी इस घटना को लेकर ना स्वरा भास्कर रो रही, ना राणा अयूब रो रही है, जावेद अख्तर को दिक्कत है, ना आमिर खान को डर लग रहा है, ना शाहरुख खान को दिक्कत है। अब लोग कहेंगे अरे भारत में थोड़ी ही हुआ कि जो उनको डर लगेगा, लेकिन हिंदू मुस्लिम जैसा ही तो कुछ हुआ है। दुनिया में कहीं और होता, पैलेस्टीन के लिए क्यों रोते हैं ये लोग, वो भी तो भारत में नहीं होता है, लेकिन उसके लिए उतनी संवेदना जाहिर करते हैं ना, एक्सपेक्टेशन उतनी रहती है ना कि भारत कोई स्टेप क्यों नहीं ले रहा, भारत कोई स्टेटमेंट क्यों नहीं दे रहा, भारत उसके पक्ष में क्यों नहीं बोल रहा है, भारत के मुसलमान क्या कर रहे हैं, भारत के मुसलमान प्रोएक्टिव हो जाते हैं ना जब पैलेस्टीनियंस की बात आती है तो। क्यों? बांग्लादेश तो बगल ही में है। बांग्लादेशी हिंदू यूनिटी काउंसिल का एक ट्वीट आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। We would like to say to all Muslim brothers, do not believe the rumor. We respect the Quran. There is no need for Quran in Durga Puja. This is someone conspiring to cause a riot. There will be a fair investigation. Please don't attack any more temples and Hindus. ये एक रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट। मतलब कौन ऐसा करता है? मतलब लिटरली ये तो ऐसा लग रहा है कि हम कमज़ोर पक्ष हैं, हम आपसे आग्रह करते हैं कि हम आपके कुरान की रिस्पेक्ट कर रहे हैं, आप प्लीज़ हमें और मत मारिए, हमारे और मंदिर मत तोड़िए, हमारे और हिंदुओं को मत मारिए। क्या भारत की माइनॉरिटी भी ऐसी है? बाबरी मस्जिद मतलब जो जायज़ चीज़ थी वो जब हुई और लीगल तरीके से राम मंदिर बना तो इतना रोना इन लोगों का शुरू है। अभी भी सारे दावा करते हैं कि मस्जिद वहीं बनेगी और मस्जिद फिर से वहाँ आएगी। वंस अ मस्जिद ऑलवेज अ मस्जिद, ओवैसी का कहना है। जायज़ चीज़, कानून से लिया हुआ चीज़। अभी भी कहीं रोड साइड पे कोई मस्जिद या मज़ार हो, कोई तोड़ देते हैं तो सबका रोना शुरू हो जाता है। कोई इलीगल माइग्रेंट पकड़ा जाए, कोई आतंकवादी मारा जाए, कोई कुछ भी ऐसी मतलब जायज़ घटनाएं भी हों तो बिल्कुल डंके की चोट पे आ जाते हैं, मॉब लिंचिंग करने लग जाते हैं, सब कुछ। और यहाँ नाजायज़ चीज़ पे भी माइनॉरिटी रिक्वेस्ट कर रही है कि प्लीज़ ऐसा मत करो। और इन लोगों ने ट्वीट करके ये भी बताया है कि रियल स्टोरी क्या थी, आपको बांग्ला भाषा में इस पेज पे जाके आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। वहाँ के पड़ोसी ने साफ साफ बताया जो वहाँ था कि क्या था और कैसे ये पूरा परफेक्टली प्लान्ड था। इसका मतलब आप समझ सकते हैं, अगर रियल केस भी होता कि कुरान है और डिसरिस्पेक्ट हुई है, तब भी कुछ हद तक कह सकते हैं कि हाँ भाई कम्युनल राइट है, हुआ है, किसी ने डिसरिस्पेक्ट की तो अगले ने रिएक्ट किया। लेकिन ये पूरा प्लान्ड है, मतलब ये इस चीज़ को साबित करता है कि अगर आप एक मुस्लिम कंट्री हैं तो आप नहीं बर्दाश्त कर सकते एक परसेंट भी नॉन मुस्लिम कम्युनिटी को। ये आपने पाकिस्तान में किया है, ये आपने बांग्लादेश में किया है, और ये आप हर जगह करते आए हैं। और आपको जब जब मौका मिलेगा, जहाँ भी आप एक रेशियो में ऊपर उठेंगे, परसेंटेज में ऊपर उठेंगे, जब आपकी ग्रोथ होगी, जब आप सक्षम होंगे, जब आप आबादी में ज़्यादा होंगे, तब आपका यही रंग रूप होगा। और आपने ये हर बार साबित किया है और ये चौदह सौ साल से होता आया है। इन बांग्लादेशी हिंदुओं के लिए कैसी दुर्गा पूजा गई, वो कभी नहीं भूलेंगे इन सब चीज़ों को। इस बात के लिए भी उन्होंने व्यक्त किया दुख अपना। अब ये तो एक कोई काउंसिल, कोई एक मेंबर, कोई एक व्यक्ति ट्वीट कर रहा होगा, मैं उस हॉरर को महसूस कर रहा हूँ, आप भी महसूस करने की कोशिश करिए कि जो उतने लोग वहाँ पे होंगे, जो वो हॉरर फील कर रहे होंगे कि अरे यार इतनी बड़ी तादाद में लोग आ जाएंगे, मंदिरों को तोड़ देंगे, मूर्तियाँ तोड़ देंगे, तोड़ी भी हमें पीट रहे हैं, मतलब जो जान का खतरा बना होगा, क्योंकि वो तो बहुत समय से देखते आए हैं, वो उन्हीं लोगों के, उन्हीं हैवानों के बीच रह रहे हैं। अब उनका हॉरर महसूस करिए, वो घुटन महसूस करिए, कब हमेशा मरने का डर महसूस करिए, वो हिंदू महिलाएं जो हमेशा रेप हो जाने का डर महसूस करिए। और अभी भी आप शांत हैं, आपने आवाज़ उठाने के लिए कुछ नहीं किया, ना एक इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाली होगी, ना ट्विटर पे ट्वीट किया होगा, ना फेसबुक पे शेयर किया होगा, ना अपने लोगों के बीच व्हाट्सएप ग्रुप में कोई बात फैलाई होगी कि नहीं अवेयर रहो, इस बातों का ध्यान दो। मुझे आज बाला साहब ठाकरे याद आ रहे हैं, क्यों एक कोई घटना थी, अमरनाथ यात्रा शायद होने वाली थी और आतंकवादियों की प्लानिंग थी कि नहीं होने देंगे। तो शायद बाला साहब ठाकरे ने कहा था कि अगर अमरनाथ यात्रा में रुकावट आई तो यहाँ से भारत से कोई भी मुसलमान हज करने नहीं जा पाएगा। और उस साल अमरनाथ यात्रा अच्छे से हुई थी। शायद हो सकता है मैं इंसिडेंट में कुछ अप डाउन गलत बोल सकता हूँ या फिर कोई डाटा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन लगभग समरी ऐसी थी। तो क्या आज के डेट में हिंदू लीडरशिप, सो कॉल्ड हिंदुत्ववादी लोग या कट्टर हिंदू लोग ये इंश्योर नहीं कर सकते, एक बहुत बड़ी चेतावनी धमकी नहीं दे सकते, या फिर एक सपोर्ट जाहिर नहीं कर सकते अपने उन हिंदुओं के प्रति, एक मैसेज भारत से नहीं जा सकता कलेक्टिवली यूनिटी के साथ कि अगर बांग्लादेश में या पाकिस्तान में किसी भी इस्लामिक कंट्री में इस इंसिडेंट से रिलेटेड तो सिर्फ बांग्लादेश को मैसेज जाना चाहिए कि अगर बांग्लादेश में अब कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ या फिर इसकी भरपाई नहीं हुई सम्मान के साथ, तो भारत में इस साल अगले साल कोई मुसलमानों का फेस्टिवल अच्छे से मन जाए तो नाम बदल देंगे, हम मनने नहीं देंगे।
खुला बोलना उसके लिए जिसको जो करना है कर दे। आप ये नहीं कह सकते कि बांग्लादेश में जो हो रहा है उसके लिए आप यहाँ के लिए क्यों परेशान कर रहे हो। क्यों पैलेस्टीन में होता है, इसराइल में होता है, तो यहाँ पे क्यों आग लगती है, यहाँ पे क्यों पोस्टर लेके निकलते हैं? ऐसा क्यों होता है कि इलीगल मुसलमानों को, इलीगल रोहिंग्याओं को, इलीगल इमिग्रेंट्स को निकालने की बात होती है तो उत्तर प्रदेश क्यों जलता है, दिल्ली क्यों जलती है? वैसे भी ये नोशन थोड़ा बहुत फेमस है, पाकिस्तान की बात मैंने सुनी है कि हमारे मुसलमान भाई भी वहाँ रहते हैं, कृपया आप लोग यहाँ पे कुछ ना करें। जैसे कुछ हुआ था इंसिडेंट तो मुसलमानों को वहाँ की लीडरशिप कह रही थी कृपया यहाँ पे हिंदुओं को तंग ना करें, वहाँ भी हमारे मुसलमान भाई रहते हैं, वो लोग उन्हें भी परेशान करेंगे वगैरह वगैरह। ये नोशन होना चाहिए। हम नहीं कह रहे कि आप यहाँ के इनोसेंट मुसलमानों को पकड़ पकड़ के थ्रेटन करिए, परेशान करिए, प्रताड़ित करिए, लेकिन उनका ब्रदरहुड चलता है, उनका उम्मा चलता है। मैं प्यार से बोल रहा हूँ, सॉफ्ट शब्दों में बोल रहा हूँ, मेरी कोई हेटरेड नहीं है। अगले को फ़र्क पड़ता है कि किसी और जगह पे बैठे मुसलमान को तकलीफ़ होगी तो मुझे दिक्कत है। तो आपको भी इस बात का फ़ायदा उठाना चाहिए अपने बचाव के लिए, अपने लोगों के बचाव के लिए। बस मैं इतना कह रहा हूँ। मैं चाहता हूँ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। इस इंसिडेंट की भरपाई होनी चाहिए, जितने लोग इन्वॉल्व थे उनको सज़ा होनी चाहिए, भारत की तरफ से एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जाना चाहिए और दोबारा रिपीट ना हो ऐसा इंसिडेंट, उनकी सेफ्टी सिक्योरिटी का इंतजाम होना चाहिए। खैर मैं चेतावनी देना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ जो लोग मेरे साथ हैं इस वीडियो को शेयर करें, कमेंट में बताएं और इस बात पे अपना मत जाहिर करें कि अब अगर इस्लामिक कंट्रीज़ में हिंदुओं के साथ कुछ गलत हुआ तो भारत में क्या होगा, इसकी जिम्मेदारी कोई नहीं लेगा। यहाँ कौन कितना सेफ है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।